ओम श्री महालक्ष्मी नमः। आप सभी का मेरे YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है। धनतेरस से लेकर दिवाली तक का जो समय होता है वो माँ लक्ष्मी जी के आगमन का शुभ समय माना जाता है और ऐसे में माँ लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के लिए, उनका आशीर्वाद पाने के लिए माँ लक्ष्मी जी की कथा को सुनना चाहिए। आज की इस वीडियो में मैं आपको सुनाने वाली हूँ माँ लक्ष्मी जी की कथा। ऐसी मान्यता है कि धनतेरस और दिवाली के दिन माँ लक्ष्मी जी साक्षात धरती पर विचरण करने आती हैं और जो कोई भी भक्त उनकी इस दिन सच्चे मन से आराधना करता है और कथा सुनता है उस पर माँ लक्ष्मी जी अपनी कृपा बरसाती हैं। तो आइए सुनते हैं माँ लक्ष्मी जी की विशेष कथाएं। दिवाली की पहली कथा के अनुसार एक गांव में एक साहूकार था। उसकी बेटी हर दिन पीपल पर जल चढ़ाने जाया करती थी। जिस पीपल के पेड़ पर वह जल चढ़ाती थी उसी पेड़ पर माँ लक्ष्मी जी का वास था। एक दिन लक्ष्मी जी ने साहूकार की बेटी से कहा, मैं तुम्हारी मित्र बनना चाहती हूँ। लड़की ने कहा, मैं अपने पिता से पूछकर बताऊंगी। ये बात उसने घर जाकर अपने पिता को बताई। तब पिता ने सुनकर हाँ कह दिया। दूसरे दिन से साहूकार की बेटी ने उसकी सहेली बनना स्वीकार कर लिया। अब दोनों अच्छे मित्रों की तरह आपस में बातचीत करने लगी और आपस में खेलने लगी। एक दिन लक्ष्मी जी साहूकार की बेटी को अपने साथ अपने घर ले गई। अपने घर में लक्ष्मी जी ने उसका दिल खोल कर स्वागत किया, खूब खातिरदारी की, उसे अनेक प्रकार के भोजन परोसे। मेहमान नवाजी के बाद जब साहूकार की बेटी वापस अपने घर लौटने लगी तब लक्ष्मी जी ने प्रश्न किया कि मैंने तो तुम्हें अपने घर बुला लिया, अब तुम मुझे अपने घर कब बुलाओगी? ये बात सुनकर साहूकार की बेटी ने भी लक्ष्मी जी को अपने घर बुलाने का निमंत्रण दे डाला। अब उसने अपने घर लक्ष्मी जी को बुला तो लिया, परंतु अपने घर की आर्थिक स्थिति देखकर साहूकार की बेटी बहुत उदास हो गई। साहूकार ने जब अपनी बेटी को उदास बैठे हुए देखा तो उससे पूछने लगा, कहने लगा, बेटी तुम तो जब से अपनी सहेली के यहाँ जिम कर आई हो तब से उदास ही बैठी हो, क्या कारण है? तब बेटी ने अपने पिता से कहा, लक्ष्मी जी ने उसे बहुत कुछ दिया, अब वो हमारे घर आना चाहती हैं, तो मैं उसे कैसे जिमाऊंगी, हमारे घर में तो कुछ भी नहीं है। बेटी की बात सुनकर पिता ने कहा, बेटी तुम जरा भी चिंता मत करो, बस तुम अच्छे से घर की साफ सफाई करके लक्ष्मी जी के सामने एक चौमुखा दिया जलाकर रख देना, सब ठीक हो जाएगा। अब साहूकार की बेटी दिया लेकर बैठी थी। एक चील रानी का नौलखा हार पंजे में दबाकर उड़ती हुई जा रही थी और उसके पंजे से वो हार छूटकर ठीक लड़की के सामने आकर गिर गया। लड़की हार को उठाकर देखने लगी। उसने अपने पिता को वो हार दिखाया। तभी बाहर बहुत जोर से शोर होने लगा कि एक चील रानी का नौलखा हार चुरा कर ले गई, किसी को मिले तो वो लौटा दे।
अब इस प्रकार जब दोनों पिता और बेटी ने ये बात सुनी तो उनके मन में एक बार तो विचार आया कि इसे बेचकर लक्ष्मी जी के स्वागत का प्रबंध कर लेंगे। लेकिन अच्छे संस्कारों के चलते पिता ने अपनी बेटी से कहा, इस हार को हम बेचेंगे नहीं, हम हार रानी को वापस लौटा देंगे। इस प्रकार लक्ष्मी जी के स्वागत के लिए धन तो नहीं, पर हम उन्हें पूरा मान सम्मान दे देंगे। उन्होंने हार ले जाकर महल में राजा को दे दिया और राजा ने खुश होकर कहा, जो चाहो वो मांग लो। तब साहूकार ने राजा से कहा कि मेरी बेटी की सहेली के स्वागत के लिए शाल, दुशाला, सोने की चौकी, सोने की थाली, कटोरी और 36 प्रकार के व्यंजन की व्यवस्था अगर करवा सके तो बहुत आभार होगा। राजा ने सुनकर तुरंत ऐसी व्यवस्था करवा दी। अब लड़की ने गणेश जी और लक्ष्मी जी दोनों को बुलवा लिया। लक्ष्मी जी को सोने की चौकी पर बैठने को कहा। लक्ष्मी जी ने कहा कि मैं तो किसी राजा महाराजा की चौकी पर भी नहीं बैठती। अब लड़की ने कहा, अगर मुझे सहेली बनाया है तो मेरे यहाँ तो बैठना ही पड़ेगा। इस प्रकार सहेली की जिद देखकर गणेश जी और लक्ष्मी जी दोनों चौकी पर ही विराजमान हो गए। लड़की ने बहुत आदर सम्मान के साथ और प्रेम पूर्वक दोनों को भोजन करवाया। लक्ष्मी जी बड़ी प्रसन्न हुई और जब लक्ष्मी जी ने विदा मांगी तो लड़की ने कहा, अभी रुक जाओ, मैं लौट कर आऊं तब जाना, और चली गई। अब लक्ष्मी जी चौकी पर बैठकर इंतजार करती रही। लक्ष्मी जी जब तक वहां रही तब तक उस लड़की के घर में धन धान्य का भंडार भर गया और इस प्रकार साहूकार और उसकी बेटी बहुत धनवान हो गए। हे लक्ष्मी माँ, जिस प्रकार आपने साहूकार की बेटी का आतिथ्य स्वीकार करके भोजन ग्रहण किया और उन दोनों को धनवान बनाया, उसी प्रकार इस धनतेरस और दिवाली पर हमारा भी आमंत्रण स्वीकार करना और हमारे घर पधार कर हमें धन धान्य से परिपूर्ण कर देना। जय माँ लक्ष्मी। अब सुनिए माँ लक्ष्मी जी की दूसरी पौराणिक कथा। पौराणिक कथा के अनुसार एक गांव में एक गरीब ब्राह्मण रहा करता था। वो हर दिन विधि विधान से भगवान विष्णु की पूजा किया करता था। एक दिन उसकी भक्तिभाव से प्रसन्न होकर भगवान विष्णु ने उसे दर्शन दिए और ब्राह्मण से वरदान मांगने के लिए कहा। तब ब्राह्मण ने उसके घर माँ लक्ष्मी का वास होने की इच्छा प्रकट की। अब भगवान विष्णु ने ब्राह्मण को लक्ष्मी प्राप्ति का मार्ग बता दिया। भगवान विष्णु कहने लगे, मैं तो तुम्हारे घर में धन के भंडार नहीं भर सकता, ये काम तो केवल देवी लक्ष्मी जी का ही है। और तब भगवान श्री हरि ने ब्राह्मण को कहा कि मंदिर के सामने एक स्त्री आया करती है और वो यहाँ आकर रोज उपले थापती है। तुम एक काम करना, उसे अपने घर आने का आमंत्रण दे देना, क्योंकि वही साक्षात देवी लक्ष्मी है। भगवान विष्णु ने ब्राह्मण से कहा, जब देवी लक्ष्मी स्वयं तुम्हारे घर पधार जाएंगी तब तुम्हारा घर धन धान्य से भर जाएगा। ऐसा कहकर भगवान विष्णु अंतर्ध्यान हो गए।
अगले दिन अब ब्राह्मण सुबह सुबह ही उठकर मंदिर के पास सीढ़ियों पर ही बैठ गया और इंतजार करने लगा। काफी देर हो गई, उसे लगा पता नहीं आज वो स्त्री आएगी भी या नहीं आएगी। बहुत देर हो गई इंतजार करते करते, तभी उस ब्राह्मण को दूर से आती हुई एक स्त्री नजर आई। वो साक्षात देवी लक्ष्मी थी। इस प्रकार लक्ष्मी माँ उपले थापने के लिए आई तो ब्राह्मण ने उनसे अपने घर आने का निवेदन किया। ब्राह्मण की बात सुनकर माता लक्ष्मी समझ गई कि ये सब श्री हरि के कहने पर ही हुआ है। अब लक्ष्मी जी ने ब्राह्मण से कहा, मैं एक ही शर्त पर तुम्हारे साथ चल सकती हूँ, लेकिन तुम्हें पहले महालक्ष्मी व्रत करना होगा। सोलह दिन तक व्रत करने और सोलहवें दिन चंद्रमा को अर्घ देने से तुम्हारी मनोकामना पूर्ण हो जाएगी। इस प्रकार ब्राह्मण ने माँ लक्ष्मी जी के कहे अनुसार व्रत किया और माँ लक्ष्मी जी को उत्तर दिशा की तरफ मुंह करके पुकारा। इसके बाद माँ लक्ष्मी ने अपना वचन पूरा किया। माना जाता है कि तभी से महालक्ष्मी व्रत की भी परंपरा शुरू हो गई और दिवाली के दिन महालक्ष्मी जी की इस व्रत कथा को भी सुनना चाहिए। दिवाली की रात और धनतेरस की रात माँ लक्ष्मी जी को उत्तर दिशा की तरफ मुंह करके आह्वान करना चाहिए और उनसे हाथ जोड़कर प्रार्थना करनी चाहिए कि वे आपके घर में वास करें। हे माँ लक्ष्मी, इस कथा को कहते सुनते और हुंकारा भरते सभी भक्तों पर अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखना, सभी के दुख दूर करना। ये थी आज की वीडियो। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी लिखना मत भूलिएगा।